तो दोस्तों आज मैं एक्सप्लेन करने वाला हूं 2021 में आई मूवी Jagame Thandiram को। इसकी रेटिंग्स की बात नहीं करेंगे क्योंकि ये अभी जल्द ही रिलीज़ हुई है, तो रेटिंग्स ऊपर नीचे हो रही हैं। इस मूवी में हमें इमिग्रेंट्स की कहानी बताई गई है जिन्हें किसी भी देश में अधिकार नहीं मिल रहा है। अब धनुष का इन सब में क्या रोल है ये हम मूवी में ही देख पाएंगे। इस मूवी को मैं एक्सप्लेन करूंगा, लेकिन इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो नीचे लाल कलर से लिखे सब्सक्राइब को दबाकर ग्रे कर दें। इससे आप हमारे चैनल से जुड़ जाएंगे और आने वाली वीडियोस को देख पाएंगे। तो मूवी की शुरुआत में एक बोट दिखाई जाती है जो कि समुद्र के रास्ते किसी देश में एंट्री कर रही होती है, बट वहीं पर पुलिस आ जाती है और वहां पर उन्हें रोक कर अरेस्ट कर लेती है। इसके बाद हमें एक फॉरेनर आदमी को दिखाया जाता है जिसे कोई कॉल आता है तो वो गुस्से में बाहर निकल जाता है। फिर हम देखते हैं कि कुछ लोग उसका बाहर ही इंतजार कर रहे होते हैं और उसका पीछा करना शुरू कर देते हैं। वो आदमी जिस कार में बैठता है उसका ड्राइवर उसे कार में लॉक करके बाहर निकल जाता है। तभी वो पीछा करने वाले लोग उस कार को ब्लास्ट करके उसे मार डालते हैं। अब हमें शिवादास नाम के आदमी को दिखाया जाता है जिन्होंने आदमी को बॉम्ब से मारा था वो इसी के आदमी होते हैं। इसके बाद हमें दूसरे कैरेक्टर से इंट्रोड्यूस कराया जाता है जिसका नाम पीटर होता है। शिवदास के आदमियों ने इसी के आदमियों को मारा होता है, तो जो भी उसके मारने के प्लान में शामिल होता है वो उसे ढूंढ ढूंढ कर मार रहा होता है। अब हमें तीसरे कैरेक्टर सुरुली से मिलाया जाता है जो कि अपनी गाड़ी को रेलवे ट्रैक पर खड़ी करके ट्रेन रुकवा देता है और अंदर जाकर वहां एक आदमी को गोली मार देता है, क्योंकि वो आदमी बाहर शहर से आकर उसके एरिया में काम करना शुरू करा था जो कि सुरुली को बिल्कुल भी पसंद नहीं था। उसी दिन उसकी शादी भी होती है तो वो अपनी शादी में चला जाता है। वहाँ वो नाचता है और खूब मस्ती करता है। थोड़ी देर बाद लड़की के घर वालों को पता चल जाता है कि सुरुली एक गुंडा है जो कि लोगों को मारता पीटता रहता है, तो लड़की शादी छोड़कर ही भाग जाती है। सुरुली का एक होटल होता है जिसे वो खुद ही संभालता है। तभी वहाँ उसका दोस्त आकर कहता है कि मेरा एक दोस्त विक्की तुमसे मिलने आया है। वो एक फॉरेनर आदमी को साथ लेकर आया है और वो तुमसे मिलना चाहता है। सुरुली अपने होटल की फेवरेट डिश लेकर उनसे मिलने जाता है। तभी वहाँ पर कुछ गुंडे आ जाते हैं। ये उसी के लोग होते हैं जिसे सुरुली ने ट्रेन में मारा था। अब उन सबके बीच में लड़ाई शुरू हो जाती है। सुरुली देसी बॉम्ब बनाने में एक्सपर्ट था तो वो बॉम्ब ब्लास्ट करके सबको वहाँ से भगा देता है। अब विक्की और फॉरेनर आदमी सुरुली से मिलता है। विक्की बताता है कि लंदन में जो आईटीज कंपनी होती है उसमें अप्रेजल के टाइम एक ग्रुप डिस्कशन होता है, तो वहाँ डिस्कशन का टॉपिक था तमिल गैंगस्टर। तो मैंने वहाँ बोल दिया कि तमिलनाडु का सबसे बड़ा गैंगस्टर सुरुली है, उससे बड़ा गैंगस्टर कोई भी नहीं है। वो आगे बताता है कि लंदन में दो बड़े गैंगस्टर हैं, एक का नाम है पीटर और दूसरे का नाम है शिवादास। शिवादास ने पीटर को परेशान करके रखा है तो उसको ठिकाने लगाने के लिए एक तमिल गैंगस्टर चाहिए, इसीलिए ये फॉरेनर आदमी जो कि पीटर के गैंग का है वो तुम्हें ले जाने के लिए यहाँ आया है। ये सब कहानी सुन के सुरली बहुत हंसता है, लेकिन वो कैसे भी करके मान जाता है, पर यह शर्त रखता है कि वो हफ्ते का दो लाख पाउंड लेगा। तो फॉरेनर उसे पैसे देने के लिए मान जाता है।
अब सुरुली लंदन पहुंच जाता है और पीटर से मिलता है। सुरुली को इंग्लिश नहीं आती थी तो विक्की उसका ट्रांसलेटर बन जाता है। पीटर बताता है कि शिवदास मेरे काम के बीच में आ रहा है तो तुम्हें उसे मारना होगा। सुरुली और विक्की अब बाहर निकल जाते हैं। सुरुली विक्की की गर्लफ्रेंड के बारे में पूछता है तो वो बताता है कि उसकी गर्लफ्रेंड एक मिनिस्टर के लिए काम करती है। सुरुली को कुछ ज़्यादा समझ नहीं आता तो विक्की डिटेल में बताता है कि मिनिस्टर मार्क एक बाइकोर नाम का बिल लेकर आया है जिस पर गवर्नमेंट इमिग्रेंट्स पर रोक लगा सकती है। अगर ये बिल पास हो गया तो हम जैसे लोग यहाँ पर नहीं रह पाएंगे, इसीलिए दूसरे मिनिस्टर एंड्रयू इस बिल को ना पास होने के लिए लड़ रहे हैं। तो इसी कैंपेन का हिस्सा मेरी गर्लफ्रेंड भी है। अब सुरुली शिवादास के बारे में जानने के लिए उसके एक काम करने वाले लड़के से दोस्ती कर लेता है और उससे हर जानकारी लेता रहता है। सुरुली और विक्की एक बार में दारू पीने जाते हैं। वहीं उसे अतीला नाम की एक लड़की मिलती है जिसे देखकर सुरुली को प्यार हो जाता है। वो उसको जाकर सीधा I love you ही बोल देता है, पर अतीला उसे कुछ भी भाव नहीं देती। अगले दिन सुरुली पीटर से मिलता है। पीटर उसे बोलता है कि पहले हमारा देश काफ़ी साफ था, लेकिन तुम्हारे जैसे इमिग्रेंट्स यहाँ आकर बसने लगे, इसीलिए अब खराब हो गया है। सुरुली इस बात पर ध्यान नहीं देता और उसे शिवादास के बारे में बताने लगता है। वो बताता है कि शिवादास का असली बिजनेस वेपन सप्लाई करना है। वो ऐसे देशों में वेपन्स देता है जहाँ पर वॉर चल रही हो। वो उनके बदले पैसे नहीं लेता बल्कि गोल्ड लेता है, क्योंकि यहाँ पर गोल्ड की कीमत ज़्यादा है। वो फिशिंग बिजनेस की आड़ में अपना वेपन सप्लाई करता है और वो शादी और अंतिम संस्कार भी ऑर्गेनाइज कराता है और शायद उस बिजनेस की आड़ में भी अपना धंधा करता है। अब वो लोग अंतिम संस्कार वाले बिजनेस पे अटैक करने का सोचते हैं। वो जिस गाड़ी में डेड बॉडी ले जा रहे होते हैं वो लोग उसी को रोकते हैं। जब गाड़ी की छानबीन करते हैं तो उसमें हथियार ही भरे होते हैं। शिवदास को जब इस बारे में पता चलता है तो उसे शक हो जाता है कि पीटर के गैंग में कोई और भी आदमी शामिल हो गया है। अब सुरुली अतीला को पटाने के पीछे लग जाता है क्योंकि वो उससे प्यार करने लग गया था। वो उससे होटल में मिलने जाता है। वो लोग बात कर ही रहे होते हैं तभी सुरुली की नज़र एक आदमी पर पड़ती है। वो उससे मिलने जाता है तो पता चलता है कि वो उसी के गांव का है जिसका नाम मुर्गेसन होता है। वो लंदन कुछ बड़ा करने आया होता है, बट अब वो होटल्स में वेटर का काम कर रहा होता है। अब सुरुली शिवादास के शादी वाले बिजनेस पर अटैक करता है। वो शादियों में सजाने के लिए जिन मूर्तियों को रखते थे उसी में सोना भरा रहता था और उसे फिर शादी हो जाने के बाद सप्लाई कर देते थे। सुरुली और पूरा गैंग उनके अड्डे पर जाकर अटैक कर देता है। वही सुरुली को पता चलता है कि जिसको उसने पकड़ा है वो शिवादास का खास आदमी राजन है। वो उसकी बातों में आकर अपना मास्क उतार देता है तो पीटर उसे सभी लोगों को मारने की परमिशन दे देता है। वो सबको मार डालते हैं पर राजन को उसी तरीके से बॉम्ब ब्लास्ट में मारते हैं जैसे शिवादास के आदमियों ने पीटर के आदमी को मारा था। अब शिवादास के घर में दुख का माहौल हो जाता है। गैंग का मेंबर बताता है कि राजन को एक देसी बॉम्ब से उड़ाकर मारा गया है, जिसका मतलब ये है कि उनकी गैंग में एक तमिल आदमी ही शामिल हुआ है। अब हम देखते हैं कि शिवादास ने सुरुली को किडनैप कर लिया होता है। वो उसको बहुत मारता है। सुरुली कहता है कि वो उसका बहुत बड़ा फैन है क्योंकि अपने देश से बाहर आकर वो दूसरे देश के गैंगस्टर को धूल चटा रहा है। सुरुली शिवादास को ये कन्विंस करने लग जाता है कि वो पीटर के लिए नहीं बस पैसों के लिए काम कर रहा है और अगर आप ज़्यादा पैसे देंगे तो मैं आपके लिए काम करूंगा।
अब शिवादास उसकी बातों में आ जाता है। फिर वो कहता है कि जैसे तुम पीटर के लिए काम कर रहे थे करो, बट असलियत में तुम अब मेरे लिए काम करोगे और तुम्हारे जरिए ही मैं पीटर को मार दूंगा। अब सुरुली पीटर के पास जाकर कहता है कि उन लोगों ने मुझे पकड़ लिया था, बट कैसे भी करके मैं छूट गया, लेकिन अब वो लोग अपना बिजनेस चेंज कर रहे हैं, तो बेहतर होगा कि आप लोग हाथ मिला लें और मिलकर काम करें। इस बात पर पीटर एग्री हो जाता है। अब पीटर और शिवादास की मीटिंग फिक्स हो जाती है, लेकिन शिवादास का पूरा प्लान पीटर को उसी मीटिंग में मारने का होता है जिसमें कि सुरुली हेल्प करने वाला था। अब वो दोनों एक जगह पर मिलते हैं जहां पर कोई भी गन्स नहीं लाया था, पर शिवादास ने वहीं पर एक गन छुपा दी थी। उसका आदमी उसे गन दे देता है, बट जैसे ही उसे चलाता है तो पता चलता है कि उसमें गोलियां ही नहीं है। मतलब सुरुली ने शिवादास को ही धोखा दे दिया था। अब पीटर बड़ा सा चाकू लेकर शिवादास को मार डालता है। बाहर खड़े शिवादास के सारे आदमियों को भी मार दिया जाता है। सुरुली उसके दो आदमियों को दया खाकर छोड़ देता है। वो दोनों आदमी ये सोच लेते हैं कि शिवदास के मौत का बदला वो सुरुली से जरूर लेंगे। पीटर सुरुली से खुश होकर उसे एक स्ट्रीट की पूरी दुकानें ही उसके नाम कर देता है। सुरुली का हमेशा से सपना था कि उसका एक अच्छा सा होटल हो, तो वहाँ पर वो अपना होटल बना लेता है और मुर्गेशन को उसका मैनेजर बना देता है। सुरुली अटीला से शादी कर लेने की बात करता है, पर अटीला कहती है कि वो दोनों अभी एक दूसरे को सही से जानते भी नहीं हैं, इसीलिए उन्हें पहले डेट करना चाहिए, एक दूसरे को जानना चाहिए, तभी शादी का फैसला करेंगे। इस बात पर सुरुली भी मान जाता है। अब हमें दिखाया जाता है कि बाइकोर बिल के तहत वहां बाहर से आकर रह रहे लोगों को डिटेंशन सेंटर भेजा जा रहा होता है। अब सुरुली और मुर्गेशन के बीच बातचीत दिखाई जाती है। मुर्गेशन बताता है कि अगर लोगों को यहाँ रहना है तो उनके पास पेपर होना ज़रूरी है। इस पर सुरुली को कुछ भी समझ नहीं आता, तो मुर्गेशन डिटेल में बताता है कि पेपर मतलब लीगल डॉक्यूमेंट्स, जिससे कि इंसान के बारे में हर जानकारी पता चले। बट अब इमिग्रेंट्स के पास तो पेपर है नहीं और ना ही मेरे पास है, तो मुझे कभी भी इस देश से निकाला जा सकता है। मैं साइलॉन तमिलियन तो हूँ, बट मुझे ही तमिलनाडु में रिफ्यूजी बता दिया गया और वहाँ पर मुझे जगह नहीं मिली। अब पता नहीं कब कोई जगह मिलेगी जिसे मैं घर कह सकूँगा। अगले दिन सुरुली और अतीला डेट पर जाते हैं। वो दोनों बात कर ही रहे होते हैं, तभी शिवादास के आदमी उसे मारने के लिए आ जाते हैं। सुरुली और उनके बीच लड़ाई शुरू हो जाती है, जिसमें कि सुरुली को काफ़ी गोलियां लग जाती हैं और वो नदी में गिर जाता है। बट फिर हम देखते हैं कि उसकी जान बच जाती है और वो जिंदा होता है। उसका घर पे ही इलाज चल रहा होता है और वहाँ अतीला मौजूद होती है। तब अतीला एक इंजेक्शन निकालती है और सुरुली के ग्लूकोज बॉटल में उसे इंजेक्ट कर देती है उसे मारने के लिए। लेकिन तभी सुरुली जग जाता है और उसे पता चल जाता है कि वो उसे मारने की कोशिश कर रही थी। अब उसे पता चलता है कि अतीला उन आदमियों से मिली थी और वो उसे मारने के लिए ही यहाँ पर आई थी, लेकिन उसने ही नदी से निकालकर उसे बचाया भी था। तो सुरुली पूछता है कि जब मारना था तो मुझे बचाया ही क्यों। अब अतीला अपनी कहानी बताना शुरू करती है।
अतीला और उसका परिवार श्रीलंका में तमिल रेफ्यूजी थे। उन्हें उम्मीद थी कि इंडिया से कोई हेल्प तो ज़रूर मिलेगी, बट तभी वहां पर श्रीलंकन आर्मी बॉम्बिंग कर देती है, जिसमें कि सब लोग मारे जाते हैं सिवाय अतीला के भाई और उसके बहन के लड़के के। उसका भाई एक आदमी से मिलता है जो कि शिवदास के बारे में बताता है। वो बताता है कि तुम लोग लंदन निकल जाओ, वहाँ शिवदास नाम का आदमी तुम्हारी वहाँ पर हेल्प कर देगा। अब वो लोग अपनी जान बचाने के लिए छुपते छुपाते लंदन जाने लगते हैं। उन्हें बस यही डर रहता है कि कहीं उन्हें इमिग्रेंट समझकर पकड़ ना लें। वो लोग एक झूठी पहचान भी बना लेते हैं। उसका भाई पति बन जाता है और वो लड़का उसका बेटा। वो एक ट्रेन से लंदन पहुंचने ही वाले होते हैं, पर तभी अटीला के भाई को पुलिस पकड़ ले जाती है। लेकिन अटीला कैसे भी कर कर लंदन पहुंच जाती है और शिवदास से मिलती है। शिवदास इमिग्रेंट्स लोगों का मसीहा था। वो उनको वहां रहने की जगह देता था, उनकी पहचान बनाता था और काम भी देता था। यही बात पीटर को नहीं पसंद थी, क्योंकि वो ये नहीं चाहता था कि कोई भी बाहर से उसके देश में आकर काम करे। इसीलिए वो मिनिस्टर से मिलकर बाइकोर बिल लाना चाहता था। इसी वजह से शिवदास और पीटर में लड़ाई हो रखी थी। अटीला कहती है कि तुमने हमारे गॉडफादर को ही मार डाला, इसीलिए मैं तुम्हें मारने आई थी। वो ये भी बताती है कि उसका भाई पीटर के किसी डिटेंशन सेंटर में बंद है। सुरुली इमोशनल होकर कहता है कि वो एक छोटे से गांव से आया है, उसका मकसद सिर्फ थोड़े बहुत पैसे कमाकर घर सेटल करना है। पीटर ने मुझे काम पर बुलाया और मैं पैसे कमाने आ गया। और दूसरे का दर्द तभी समझ आता है जब खुद के साथ वैसा होता है। वो फैसला करता है कि जो भी मैंने गलतियां की हैं वो अब मैं कैसे भी करके सुधारूंगा। अब पीटर सुरुली को मिनिस्टर एंड्रयू को ही मारने का ऑर्डर दे देता है, लेकिन सुरुली एक शर्त रखता है कि तुम्हारे डिटेंशन सेंटर में रह रहे अटीला के भाई को छोड़ना होगा। तो पीटर ऐसा करने के लिए मान जाता है, बट उसे वार्निंग देता है कि कभी भी दूसरों के लिए वो हीरो बनने की कोशिश ना करे, वरना वो भी वहां से भगा दिया जाएगा। तब सुरुली कहता है कि वो कभी हीरो नहीं बनना चाहता क्योंकि वो पैदाइशी ही विलन है। पीटर का सिंपल सा प्लान था कि एक इमिग्रेंट से मिनिस्टर को मरवा देना, ताकि वो वहां के सारे इमिग्रेंट्स पर आतंकवादी होने का इल्जाम लगा सके और बाइकोर बिल आसानी से पास हो सके। जब सुरुली घर आता है तो पता चलता है कि उसकी माँ घर छोड़ के जा रही है। उसकी माँ बोलती है कि जब लोग बोलते थे कि तुम्हारा लड़का शैतान है, लोगों को मारता पीटता है, तो मैं सह लेती थी, लेकिन मेरा बेटा गद्दार है, ये मैं नहीं सुन पाऊंगी, इसीलिए मैं जा रही हूँ। अब अटीला सुरुली को शिवदास के आदमियों से मिलाती हैं। वो उसका मजाक उड़ा रहे होते हैं कि पीटर तुम्हारे कहने पर इतनी आसानी से अटीला के भाई को नहीं छोड़ने वाला। ये सुनकर उसे गुस्सा आ जाता है और उन दोनों को मारने लग जाता है। अटीला उसे लड़ाई करने से रोकती है। तब सुरुली कहता है कि हाँ, मैंने गलती की है, मैंने शिवदास को मार के बहुत बड़ा पाप किया है, लेकिन अब मैं गलती सुधारना चाहता हूँ। अब सुरुली इमिग्रेंट्स को इंसाफ दिलाने के लिए अपना काम शुरू कर देता है। पीटर सुरुली से मिलने आता है क्योंकि उसे पता चल चुका होता है कि सुरुली शिवदास के आदमियों से मिलकर इमिग्रेंट्स की हेल्प कर रहा है। वो उसे धमकी देता है कि वो जिस काम के लिए यहाँ लाया गया है वही करे और हीरो बनने की कोशिश ना करे। वो उसे फिर से एंड्रयू को मारने को कहता है।
विक्की सुरुली को बताता है कि अगर एक बार पीटर का प्लान कामयाब हो गया तो पीटर के डिटेंशन सेंटर माइग्रेंट से भर दिए जाएंगे। सुरुली अब पीटर से मिलने जाता है, उसे बोलता है कि जो तुम यहाँ कर रहे हो वही मैं अपने शहर में करता था। मैं बाहर के किसी भी इंसान को अपने शहर में काम करने नहीं देता था, लेकिन जब मैं यहाँ आया तो मेरे साथ भी वही हो रहा है। तो अब मुझे पता चला कि जो मैं कर रहा था वो गलत था। वो कहता है कि घर सिर्फ वही नहीं होता जहाँ आदमी पैदा हुआ होता है, घर वो भी होता है जहाँ आदमी रहना चाहता है। और अब मैंने सोच लिया है कि अब मैं कोई भी गलत काम नहीं करूंगा, बस अपने होटल को चलाऊंगा और फैमिली बसाऊंगा। इतना कहकर वो वहां से चला जाता है। अब पीटर के आदमी उसके होटल पे पहुंचकर गोलीबारी शुरू कर देते हैं, जिसमें कि मुर्गेशन की मौत हो जाती है। पीटर फिर से सुरुली को मिनिस्टर को मारने के लिए फोर्स करता है। सुरुली मना करता है तो पीटर के आदमी उसके घर पर भी गोली बरसाना शुरू कर देते हैं। तब पीटर डर के मारे उसे हाँ कर देता है। सुरुली ने उस टाइम तो हाँ कर दिया था, बट उसका प्लान कुछ और ही था। जब सुरुली और पीटर के आदमी सब साथ में कार से जा रहे होते हैं तब शिवादास के आदमी आकर पीटर के सारे आदमियों को मार डालते हैं। अब सुरुली पीटर को मारने के लिए उसके घर पर ही पहुंच जाता है। वो उसके घर के सारे गार्ड्स को मार डालता है। वो पीटर के पास पहुंच जाता है जहां पीटर बजूका लेकर बैठा होता है, पर वो चलती ही नहीं। उस टाइम सुरुली पीटर को नहीं मारता है। फिर हम देखते हैं कि बाइकोर बिल पास नहीं होता और सारे इमिग्रेंट्स वहां छूट जाते हैं और अटीला अपने भाई से भी मिल जाती है। फिर हमें दिखाया जाता है कि सुरुली पीटर को एक जगह पर लेकर आया होता है। वो उससे कहता है कि मैं तुम्हें मारूंगा नहीं, मैंने तुम्हारी सारी पहचान मिटा दी है, जिससे कि कोई भी तुम्हारी असली पहचान नहीं जान पाएगा और अब तुम भी एक रिफ्यूजी कहलाओगे। वो उसे वहीं पर उसी हाल में छोड़कर चले जाते हैं और मूवी यहीं पर ख़त्म हो जाती है। तो दोस्तों अगर इमिग्रेंट्स की बात करें तो जिस तरह से मूवी में इमिग्रेंट्स को दिखाया गया है, अगर उनके साथ ऐसा ही होता है तो ये काफ़ी ज़्यादा गलत है। मुझे इस पॉलिटिक्स के बारे में ज़्यादा कुछ नहीं पता है कि इमिग्रेंट्स बन जाने का सिस्टम क्या होता है, और ना ही मुझे ये पता है कि तमिल्स में कैसे इमिग्रेंट्स बन गए, क्योंकि वो तो अपने ही कंट्री में आते हैं। बट यही स्टोरी हमने फैमिली मैन सीजन टू में भी देखी थी, जिसमें तमिलियन इमिग्रेंट्स के बारे में बताया गया था। कंट्रीज़ का इमिग्रेंट्स को अपनाना गलत नहीं है, पर इमिग्रेंट्स का उस देश में रहने का इंटेंशन ही गलत हो तो फिर उन्हें सही नहीं कहा जा सकता। बट मूवी में हमें ऐसा नहीं दिखाया गया है। अगर मूवी की बात करें तो कुछ ज़्यादा खास नहीं थी, बस वही जैसे गैंगस्टर मूवीज़ होती हैं सेम वैसी ही है। इस मूवी से सबको काफ़ी एक्सपेक्टेशंस थी, पर ये सबके एक्सपेक्टेशंस पर खरी नहीं उतर पाई। पर्सनली मुझे भी ये नॉर्मल गैंगस्टर मूवी लगी जो हम हमेशा देखते आए हैं। अब आप इस मूवी की स्टोरी और मूवी के बारे में क्या सोचते हैं ये आप खुलकर कमेंट में बता सकते हैं। और अब मुझे अगली कौन सी movie explain करनी चाहिए ये भी आप बता सकते हैं। और ऐसे ही आने वाली वीडियोस देखते रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबा दें, जिससे कि आपको नई वीडियोस की नोटिफिकेशन मिल जाएगी। और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करें, आपके लाइक और कमेंट से मुझे और भी वीडियोस बनाने का मोटिवेशन मिलता है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय और नमस्ते।